मस्तानी सबसे खुब सुएद महिला थी तियों बाजी राव को उनसे बंदू के लिए खड़े रहते थे और दोस्तो नमस्कार आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे आज हम बाजी राव मस्तानी की प्रेम कहानी को लेकर दुनिया में बहुत ही आप लोगों ने भी पड़ा होगा यतियास में आज दोस्तो हम उसी के किले के बारे में आपको बताने बाले हैं और चलिए दोस्तो हम बताते हैं और इसका यतियास भी बताएंगे और इसका भी तथरी भी दिखाएंगे देखिए दोस्तो इस तरफ से आप लोग देख सकते ह किस प्रकार से इसकी डिजान की गई है और दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार से इसकी डिजान की गई है और देखिए यहाँ पर जब मस्तानी आया करती थी तो यहाँ पर देखिए कि यहां पर देखिए जब मस्तानी आया करती तो उसके स्वागत के लिए फूल बरसाए जाते थे यहां पर और थोड़ा अंदर चलते हैं तो यहां पर देखिए गेट भी लगा हुगा था जो इस समय पर गेट नहीं लगा हुगा है क्योंकि बहुत पुराना महल हो गया है त गेट भी यहां का टूट चुका है कुछ अंधर आते हैं तो यहां पहले महल इस प्रिकाज से हुगा कहते के सामने से इंटरी नहीं ले सकते थे के अंधर सीधा कुछ बाएं जाना पड़ता था तो चलते हैं और बगल से भी आपको लेगा चलते हैं मस्तानी के महल किस प्र और यहान पर देखिए कि тьखिये कि इस और आते हैं तो यहां पर एक कक्ष बना हुगा है ज़िसके यहां के बना हुगा है यहां पर देखिये किस 늦ना संदर लगता है उस समय इतना सुन्दर लगता है तो पहले कितना सुन्दर लगता होगा आप भी समझ सकते हैं यहाँ पर कुछ एक और चीफ दिखाना चाहते हैं यहाँ पर इस समय कितनी चंग बादने लगी हुई हैं आप तो बहुत पुराना मेहाँ यहाँ पर रानी मस्तानी बैठक लगाया चलते हैं और आपको एक कक्ष को दिखाते हैं देखिए यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर जैसी ही यहाँ पर देखिए किस पिकार से डियान की गई हो और इसके अंधर इंट्री लेते हैं तो यहाँ पर एक कक्ष बना हुगा है साइद में यहाँ पर रानी मज़ा ही थी और यहां पर देखिए यहां पर इस साइड देखते हैं तो मसतानी गया किचिन भी आपको देखने को यहीं पर मिल जाती है जहां पर ओ दास दासियां होंगी वो खाना बनाया करती होंगी दोस्तों चलते हैं और आंगे दिखाते हैं आपको यहाँ पर भी कुछ एक दोस्तों पर आ पराटे हैं तो किस प्रेकार से बनाया है किस प्रेकार से डिजान की गई है कि उस समय के जो कारियर हुआ करते थे तो वो एक अजीब ही टाइप की डिजान किया करते थे और देखिए यहां की छटें तो अब इस तमय तूट चुकी है क्योंकि इस मेहल को तो आप देखी सकते हैं कि छट भी आपको दिखाते हैं कि और भी यहां पर कक्छ बने हुई है उस कक्छ में क्या है यह भी हम देखते हैं क्या है पहली बार हम भी आए हैं आपको दिखाने के लिए आपने भी हमारे चैनल पर पहली बार देखा होगा देखिए यहां पर भी एक कप्छ बना हुगा है और यहा हो गी देखिए यहां पर यहां का इस्वास्यां नहीं हुगा काथि चते हैं और आगे आँगे चलते हैं तो और यहां मंजिल बना हुगा है देखिए यहां पर आते हैं यहां पर थोड़ा और भीव पिखाते हैं किस पिकार से बने हुए हैं देखिए यहां की दीवालें टूट चुकी हैं जब मस्तानी महराजा छत्त साल जब आए होंगे और बनवाया था यह महल तो उसी समय का है तो देखिए यहां की दीवालें में चूट चुकी हैं कुछ दीवालें किस पिकार से बिख्री पड़ी हुई हैं और भी आप देख सकते हैं किस पिकार से देखिए यह एक दो साल में साइट इस दीवालों का तो पता ही नी चलेगा क्योंकि एह महल जो यूपी में बने हुई हैं इस महल के बारे में सरकार ध्यान ही नहीं दे रही है क्योंकि एहमती मद्द पिदेश में तो हर किले के लिए गाड रखे गए हैं और यहां यूपी में कोई भी किला ऐसा नहीं है के जिसमें गाड बागेरा हो देखिये थोड़ी वर भी दिखाय देते हैं कि यहां मस्तानी के बगल में जो उनके दास दासियां रहती थी उनके लिए भी एक महल बनो आई गया है इसी के जस्त बगल में तो उसको भी आपको दिखाते हैं देखिए ओमस्तानी की दस दासियों का महल है जो अब तो तूट चुका है क्योंकि तीन चार सबाय सो चुके हैं लगभग में आप देखी सकते हैं किस प्रकार से यहां की दीवालें तूट चुकी हैं देखिए दोस्तों आप चलते हैं और यहां पर देखिए यहां पर भी कुछ पेजा रहती थी उसके लिए जो महल बनवाए गए थे उनके बारे में आपको भी दिखाते हैं यहां पर आज की समय में इस समय क्या एंटरफेस है और देखते हैं क्या है इस महल में खास बात तो आप ही हमने नीचे-नीचे का सभी आपको रिभीव कराया है अब दोस और देखिए यहां पर सीडियों के माध्ध happens आपधा से ओपर जाना पड़ता है किस प्रकार से कारी गड़ी की होगी यहां पर देखिए आप लोगदेख सकते चिस समय है यहां की एक एक बजान भी आप लोग देख सकते हैं और यहां पर आएंगे और तो यहां पर छट डला हुगा है जो इस प्रकार से इस समय है और यहां पर और भी वीवी पर चलते हैं तो यहां पर आपको दिखाएंगें यहां से यहां का review कैसा है और देखिए यहां पर आते हैं जिस प्रेकार से यहां पर आते हैं तो यहां से देखिए किस प्रेकार से यहां पर एक कक्छ बना हुगा है और यहां पर देखिए यह भी उसी समय का बना हुगा है महल जो अब तूट चुका है वो देखिए किस प्र कोई ज्यान ही नहीं दे रहा तो आप यहां पर आ चुके हैं तो यहां पर देखिए किस पिकाई से डिजान की गई है यहां पर कुछ मोर बनाए गए हैं और कमल के फूल बनाए गए हैं कुछ इस पिकाई की डिजान की गई है मस्तानी के महल में और यहां पर सेड़ियां लग जो अब तूटने लगा है क्योंकि यहां पर तूट चुका है और यहां पर देखी किस पिकाल की ने की गई और यहां अन्दर जैसे ही अन्दर आते हैं तो यहां से बाहर का भी रिव्यू हो जाता है दिखाई देता है किस पिकाल से और यहां पर जिस परकाई से यहां अंधा आते हैं तो यहां पर पहरेदार लगाए रहते थे तो यहीं से वो पहरे से देखा क्ऐते थे मस्ताiają के महल पर कोई आक्मर्द ना कर से कोई दिस्मन आके और यहां से लगे रहते थे यहां से दिख जाता है, थाना कि मस्तानी के महन पर कोई अक्मन न कर दे और यहां से बाहर का रिविव हो जाता है और इस तरह चलते हैं तो यहां पर भी चत डला हुआ है बहुत ही सुन्दर लगता है यहां पर जब क्यों की घूमने के लिए बहुत कुछ टुवेस्ट लोग आते हैं और यहां पर देखिए यहां असका जीविव देखिए किस प्रिकाश से बनी हुई हैं यह और यहां पर बाहर से एक पहरेदार यहां पर भी लगे रहे होंगे, सायद में लगता तो यसी है, और यहां पर भी एक उसी पिकार का बना हुआ है, और यहां पर भी पहरे, क्योंकि जानी मस्तानी थी तो, और यहां पर आते हैं, तो यहां पर देखिये, किस पिकार से, यहां की दीवाल, यहां की भी छट तूट चुकी है और यहां पर छट तो डली है लेकिन थोड़ी इस बकार से डली है कि भो भी तूट चुकी है और दोस्तों अब अब यहां पर आते हैं तो यहां पर यह पूरा नजारा यहां से मस्तानी के महल का पूरा नजारा देख जाता है और दोस्तों म मस्तानी के महल की हिस्टिरी के बारे में बताते हैं मस्तानी महराज़ 76 साल की पुत्री थी जिसका जनम 1770 में हुगा था और 1740 में उनकी मित्तु हो गई थी क्योंकि वो केवल 42 ही जीवित रही और एक बार इबाजी राओ आए यहां इस के लिए में घूमने के लिए तो उन्ह मस्तानी को देखकर उन्हें एक देखकर ही प्रेम हो गया था तो उन्हें प्रेम होने के मस्तानी सबसे खुब सुएत महिला थी तो बाजी राओ को उन्हें से प्रेम हो गया था उनकी प्रेम कहानी इस प्रेकाश से बढ़ी के लोगों को उस समय देखने एक थी और दोस्तो जब छत्य साल ने तो महराजा छत्य साल ने उन्हीं की लिए महल बनवाया हुगा था तो दोस्तों इस वेडियो को यहीं एंड कहते हैं अगर वेडियो थोड़ा सी भी पसंद आए तो इसे लाइक कहना चैनल को सस्क्राइब कहना जै हिंद जै भारा